नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? चैप्टर नंबर 75 Laxmikanth की किताब का टॉपिक क्या है? कॉलिशन सरकार, गठबंधन की सरकार। क्या क्या सीखेंगे हम लोग इस चैप्टर में? Meaning of coalition government, features of coalition government, merits of coalition government, demerits of coalition government और कौन कौन सी कॉलिशन गवर्नमेंट आज तक बनी हुई है। बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं। What is actually the meaning of coalition government? Coalition मतलब पार्टनरशिप, गठबंधन, मिलजुल के कुछ सांठगांठ कर ली और बोला कि चलो साथ साथ काम करते हैं। एक होता है ना कि बिजनेस पार्टनरशिप टाइप की हो गई, धंधा टाइप का हो गया, धंधे में पार्टनरशिप हो गई। ये जो कॉलिशन नाम का शब्द है किससे डिराइव हुआ है? तो एक लैटिन वर्ड कॉलिशियो से डिराइव हुआ है। कॉलिशियो का मतलब होता है टू गो टुगेदर। दो तीन लोग मिले और उन्होंने बोला कि चलो भाई साथ मिलके ग्रो करते हैं। तो बेसिकली टेक्निकली आप कॉलिशन को क्या बोलोगे? It means the act of uniting parts into one body और होल। ठीक है, आगे बात कीजिए, पॉलिटिकली कॉलिशन का क्या मतलब है? It means an alliance of distinct political parties. अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज मिली और उन्होंने अपना एक अलायंस बना दिया। This is basically coalition. Okay, तो कॉलिशन पॉलिटिक्स और कॉलिशन गवर्नमेंट को किस प्रकार से डिफाइन किया गया है? When several political parties join hands to form a government and exercise political power on the basis of a common agreed program agenda, we can describe the system as coalition politics or coalition government. ठीक है, बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज मिले, उन्होंने अपने हैंड्स ज्वाइन किए और उन्होंने बोला कि भाई अब हम लोग मिलके पॉलिटिकल पार्टी बनाएंगे, पॉलिटिकल पावर चलाने के लिए हमारा एक कॉमन एग्रीड प्रोग्राम होगा, एजेंडा होगा, जिसको आप कॉलिशन पॉलिटिक्स और कॉलिशन गवर्नमेंट बोलोगे। मॉडर्न पार्लियामेंट्स में कॉलिशन कब बनते हैं? तब बनते हैं जब कोई एक सिंगल पॉलिटिकल पार्टी नहीं है जो मेजॉरिटी ऑफ वोट्स को लेके आ सके। ठीक है भाई, तो भाई दो या दो से ज्यादा पार्टी, कॉलिशन के लिए मिनिमम दो पार्टीज होनी चाहिए। तो अगर दो पार्टी हैं या दो से ज्यादा पार्टी हैं जो कि इनफ इलेक्टेड मेंबर्स ला सके, और पार्लियामेंट में इनफ इलेक्टेड मेंबर्स क्या होंगे? टोटल मेंबरशिप का पचास परसेंट ज्यादा। तो दो या दो से चार पार्ट ज्यादा पार्टीज अगर मिलके पचास परसेंट ज्यादा वोट लेके आ सकती हैं तो एक मेजॉरिटी मिल जाएगी। एक मेजॉरिटी मिल जाएगी तो कहीं ना कहीं वो नियम कानून चला लेंगे। लेकिन एक प्रॉब्लम है दोस्तों, जब दो या दो से ज्यादा मेंबर साथ में बैठ के बातचीत करते हैं तो किसी एक की पूरी तरीके से नहीं चल पाएगी। जब आप दो लोग, देखिए समझिए, आपके पास मान लीजिए संडे है एक पूरा, और संडे को आपको घूमना है। आपको अगर अकेले घूमना है तो आपके पास फ्रीडम है, आप कहीं भी जा सकते हो, या कोई मूवी जाना है तो आप अकेले जा सक जा रहे हो अगर, तो आप किसी मूवी जा सकते हो। अगर एक आदमी और मिल गया या दो दोस्त और मिल गए, तीन दोस्त मिल गए, तो अनटिल अनलेस कोई बहुत सुपर हिट मूवी नहीं लगी या तीन चार मूवीज इकट्ठी लगी तो हंड्रेड परसेंट ये डिस्प्यूट आ जाएगा कि नहीं भाई ये वाली मूवी देखते हैं, नहीं ये वाली मूवी देखते हैं। कोई बोलेगा कि नहीं भाई ये काम करते हैं पुणे चलते हैं, कोई बोलेगा नहीं भाई लोनावला चलते हैं, पुणे में तो कुछ भी नहीं है, कोई बोलेगा नहीं चलो गोवा चलते हैं।
तो भाई कहीं ना कहीं जब आप पार्टनरशिप में काम करते हैं, कहीं ना कहीं डिस्प्यूट्स उठते हैं, और जब एडमिनिस्ट्रेशन चलाने की बात हो रही है, जहां पे बहुत सारा इंटरेस्ट इन्वॉल्व है, जहां पे बहुत सारा पब्लिक पर्पस इन्वॉल्व है, वहां पे तो भाई आपको बहुत ही सीवियर कॉम्प्रोमाइजेस करने पड़ेंगे। मतलब अगर दो या दो से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टी मिलकर काम कर रही है, उन पॉलिटिकल पार्टी को अपनी आइडियोलॉजीज को डाइल्यूट करना पड़ेगा, अपने आइडियाज पॉलिसीज को डाइल्यूट करना पड़ेगा और कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज ट्राई करना पड़ेगा, क्योंकि बिना कॉम्प्रोमाइज के वो चीज चल नहीं पाएगी। तो बेसिकली ये एक कोऑपरेटिव अरेंजमेंट है जिसमें डिस्टिंक्ट पॉलिटिकल पार्टी साथ में आती हैं, किसी तरीके से मिलके वो एक गवर्नमेंट या एक मिनिस्ट्री बना लेती हैं जिससे वो सरकार चलाते हैं। तो आप कह सकते हो बेसिकली कि coalition is a direct descendant of exigencies of multi party system in a democratic setup. एक डेमोक्रेटिक सेटअप में, एक डेमोक्रेसी में जहां पे बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज ऑपरेट कर रही हैं, वो बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज जब मिलके एक ऐसा ग्रुप बना लेंगी जो कि group on behalf of all political parties lead करेगा, इसको बोला जाता है कोalition। तो बहुत सी माइनॉरिटी पार्टीज मिली, उन्होंने हाथ मिला लिया और ये बोला कि चलो भाई सरकार चलाते हैं। ओके, तो बहुत सारे splinter groups in the house agreed to join hands on a common platform for sinking their broad differences and form a majority in the house. लेकिन कभी भी डिफरेंसेस सिंक नहीं होते हैं, वो डिफरेंसेस जिंदा रहते हैं और in the course of administration वो सामने आते रहते हैं, जिसको हम लोग आगे देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया, उस वीडियो को शेयर नहीं किया तो बिल्कुल कर लीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप ज्वाइन का बटन दबा सकते हैं। ऑलमोस्ट पूरी लक्ष्मीकांत मैंने आपकी फ्री में कंप्लीट करवा दी है, पूरा का पूरा सिलेबस एनसीईआरटी फ्री में कंप्लीट करवाई है, तो इतना कुछ फ्री में कंप्लीट करवाया तो आप ज्वाइन बटन दबा के हेल्प कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके जेन्युइन डाउट से जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे मेरे करंट अफेयर्स से रिलेटेड सारे लेक्चर्स की पीडीएफ आपको मिल जाएगी। अब बात करते हैं Features ऑफ कोalition Government. अब फीचर में भाई देखिए, जेसी जोहरी जी ने इन Features को यहाँ पे कंपाइल किया है। एक एक करके Features देखते हैं। पहला फीचर क्या है? Coalitions are formed for the sake of some reward, material और साइकिक। अब ये देखिए, एक बहुत ही मैं कहूंगा क्रिटिसाइजिंग स्टेटमेंट है। आप कोalition बना रहे हो किसी रिवॉर्ड के लिए, ये रिवॉर्ड मटेरियल भी हो सकता है, साइकिक भी हो सकता है। मतलब कि देश की सरकार चलानी और सरकार में कहीं ना कहीं इंटरेस्ट निकल के आ रहा है, वो इंटरेस्ट मटेरियल भी हो सकता है पैसों का, या फिर साइकिक भी हो सकता है कि हाँ भाई हम लीडर बन गए। तो भाई रिवॉर्ड और रिवॉर्ड्स की वजह से कोalition बन रहा है, ये एक मैं कहूंगा क्रिटिसाइजिंग स्टेटमेंट है। कोalition को अगर बनाना है तो कम से कम दो पार्टनर होने चाहिए, दो पार्टनर कम से कम, एटलीस्ट दो, मतलब दो या दो से ज्यादा। चलिए ये तो हमको पता ही है, सिंगल आदमी अगर मेजोरिटी में होगा तो कोalition की जरूरत क्या है। फिर the underlying principle of a coalition system stands on the simple fact of temporary conjunction of specific interest. देखिए दो पार्टनर्स जब मिलते हैं, उन पार्टनर्स की जो आइडियोलॉजी है वो आइडेंटिकल नहीं हो सकती, कहीं ना कहीं वो आइडियोलॉजीज अलग होंगी। तो जब तक मिल के काम करने से उन दोनों को फायदा है तब तक तो वो काम कर रहे हैं, जहां पे उनके इंटरेस्ट कॉन्ट्रडिक्ट करने लगेंगे वो अलग हो जाएंगे। तो जब उनके इंटरेस्ट कॉन्ट्रडिक्ट करने लगेंगे वो अलग हो जाएंगे, तो इस प्रकार के अरेंजमेंट को हमेशा टेम्पररी बोला जाता है, इसे परमानेंट नहीं बोला सकता। क्योंकि किसी स्पेसिफिक इंटरेस्ट को मीट करने के लिए दो लोग मिल गए, जब वो इंटरेस्ट टूटा दो लोग अलग हो गए, सिंपल। फिर कोalition पॉलिटिक्स की बात की जाए तो ये स्टैटिक अफेयर नहीं है, this is a dynamic affair. कहने का मतलब क्या है कि भाई कोalitions बनते बदलते रहते हैं, गठबंधन बनते बिगड़ते रहते हैं। ये बात तो अटल बिहारी वाजपेयी जी ने भी कही थी, सरकार बनेगी बिगड़ेंगी, ठीक है, गठबंधन बनेंगे बिगड़ेंगे, तो भाई बिल्कुल सही है। Coalition politics is a dynamic affair. दो पॉलिटिकल पार्टीज जो बिल्कुल अलग आइडियोलॉजी की हैं वो एकदम से एक हो जाएंगी, जैसे महागठबंधन ऑफ बिहार, तो एकदम से एक हुआ जीत गया और फिर बाद में अपने आप ही नीचे लुढ़क गया। तो कोalition पॉलिटिक्स डायनामिक अफेयर है, कभी भी स्टैटिक नहीं, एक बार बन गया तो उसके टूटने का हमेशा चांसेस रहते हैं। रीजन बीइंग कि जो कोalition पॉलिटिक्स के अंदर प्लेयर्स हैं वो अलग अलग आइडियोलॉजी के, अलग अलग पॉलिसी के, अलग अलग थॉट प्रोसेस वाले हैं, अलग अलग उनके आइडियाज हैं, और ये आइडियाज अक्सर कर क्लैश में आ जाते हैं, क्लैश में। फिर next, the keystone of coalition politics is compromise, then rigid dogma has no place in it. मतलब कि अगर आप अरेंजमेंट कर रहे हो, दो लोग मिलके कोई ना कोई कॉम्प्रोमाइज कर रहे हो, तो भाई कॉम्प्रोमाइज जब आ जाता है तो आप अपनी नहीं चला सकते, there can not be a rigid dogma, ठीक है। फिर a coalition works on the basis of a minimum program which may not be ideal for each partner in the coalition. कहने का मतलब यह है कि एक प्रोग्राम सेट होता है कोalition पार्टनर्स का, और कहीं ना कहीं वो जो प्रोग्राम होता है ना वो एक पार्टनर की सारी बातें नहीं मान सकता। तीन पार्टनर्स मान लीजिए मिलकर कोalition बना रहे हैं, दो पार्टनर्स मिलकर कोalition बना रहे हैं, ज्यादा बना रहे हैं, तो एक का कुछ प्लान होगा, एक का कुछ प्लान होगा, एक का कुछ प्लान होगा। कहीं ना कहीं जब सारे लोग मिलकर एक प्लान पे सक्सेसफुल हो रहे होंगे तो उसको इंप्लीमेंट किया जाएगा। तो जो प्लान इंप्लीमेंट होगा और जो एक पर्टिकुलर पर्सन का प्लान होगा उसमें काफी डिफरेंसेस होंगे। और जब भी कोalitions बनते हैं वहां पे प्रैक्टिकलिटी चलती है, आइडियोलॉजी नहीं चलती। तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया किसी के साथ कोalition चला रही तो कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी नहीं चला पा रहे हैं, प्रैग्मेटिज्म होना चाहिए, मतलब ऑन ग्राउंड चीजें कैसी होनी चाहिए, प्रैक्टिकल अप्रोच होनी चाहिए। आप आइडियोलॉजी को लेके बिल्कुल बैठ जाओ कि नहीं भैया हम तो इसी आइडियोलॉजी के हिसाब से चलेंगे, आप भाई सर्वाइव नहीं कर पाओगे, आपको पॉलिटिकल एडजस्टमेंट करने ही पड़ेंगे, कॉम्प्रोमाइजेस आर मस्ट। और भाई जो कोalition एडजस्टमेंट का कोalition एडजस्टमेंट का जो सबसे बड़ा एम होता है भैया, पावर को कब्जे में लाओ, पावर को सीज करो। जब आपके हाथ में पावर होगी तो ही आप कुछ कर पाओगे, नहीं होगी आप नहीं कर पाओगे, एज सिंपल एज दैट। और हमारे यहाँ पे देखिए कंट्री में कोalition दो प्रकार से आते हैं। एक तो भाई इलेक्शन हो गया उसके बाद कोalition बन गया, एक हो गया इलेक्शन से पहले कोalition बन गया। अभी इलेक्शन हो गया, इलेक्शन के बाद कोई एक पॉलिटिकल पार्टी मेजॉरिटी नहीं ले पा रही, जैसे कि फॉर एग्जांपल महाराष्ट्र की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शंस हुए 2019 में, ठीक है। महाराष्ट्र की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में टोटल मेंबर्स कितने हैं? 288। अभी 288 में बीजेपी ने जीते 105, शिवसेना ने जीते 57। आप कह सकते हो कि ये दो सबसे बड़ी पार्टीज हैं महाराष्ट्र की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में। अब समझिए टोटल नंबर ऑफ सीट्स कितनी है? 288। समझिएगा ध्यान से, अगर आपको मेजॉरिटी चाहिए तो कम से कम 144 या 145 तो आपको चाहिए चाहिए, तभी आप सरकार बना पाओगे। बीजेपी के पास है 105, शिवसेना के पास है 57। ना बीजेपी सरकार बना सकती है ना शिवसेना सरकार बना सकती है। अब 2019 से पहले जो सरकार चल रही थी उसमें बीजेपी और शिवसेना का गठबंधन था। यह गठबंधन 2019 के इलेक्शंस के बाद टूट गया और शिवसेना ने एनसीपी और इंडियन नेशनल कांग्रेस और बाकी पार्टी के साथ मिलकर अपनी सरकार बना ली। तो ये एक तरीके की कोalition सरकार है। तो ये हो गई भाई कि एक ऐसा आपका कोalition बना जो कि इलेक्शन के बाद बना। ओके, यहां पे किसी भी पार्टी के पास मेजॉरिटी नहीं है महाराष्ट्र स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में, तो शिवसेना ने बाकी पार्टनर्स के साथ मिलकर आपकी सरकार बना ली। इस कोalition में जो सबसे बड़ी पार्टी है वो शिवसेना है, उसके बाद आती है एनसीपी, उसके बाद आती है इंडियन नेशनल कांग्रेस। एनसीपी के पास 53, इंडियन नेशनल के पास 44 है। बीजेपी के पास 105 थे, लेकिन तभी बीजेपी सरकार नहीं बना पाई, क्योंकि बीजेपी ये जो नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस है उसके बाद महाराष्ट्र स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में 120 है, ठीक है। तो सबसे बड़ा अपोजिशन तो एनडीए है, जिसमें बीजेपी अकेले 105 सीटों पे है, सबसे बड़ी पार्टी है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में, लेकिन सरकार तब भी नहीं बना पाई। तो कोalition समझ गए कि भाई जो 50% के मार्क को पार कर देगा वो कोalition बना लेगा। और ये कोalition बना आपका इलेक्शन के बाद, कहां पे? महाराष्ट्र की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में। खैर उस समय काफी बवाल हो गया था कि देवेंद्र फडणवीस को रातों रात चीफ मिनिस्टर बना दिया, फिर बाद में क्या हुआ कि उसको हटा के उद्धव ठाकरे चीफ मिनिस्टर बने। खैर वो अलग पॉलिटिक्स की बात है। ये तो एक एग्जाम्पल हो गया कि इलेक्शन हुए उसके बाद आपको कोalition बना, गठबंधन बना। कुछ कोalitions इलेक्शन से पहले ही बन जाते हैं। तो बिहार के ये जो 2020 के असेंबली इलेक्शंस हुए थे, इससे पहले 2015 में असेंबली इलेक्शंस हुए थे। 2015 में मोदी जी की लहर चल रही थी, तो भाई बीजेपी के अपोजिशन में जितनी भी पार्टीज थी बिहार में, उनको डर लग गया कि भाई मोदी की लहर के चलते हम हार जाएंगे। तो इलेक्शन से पहले ही महागठबंधन बन गया, जिसमें आरजेडी और बाकी पॉलिटिकल पार्टीज थी, उन्होंने पहले ही महागठबंधन बना लिया और बोला कि इस बीजेपी को जीतने नहीं देंगे, और कहीं ना कहीं वो महागठबंधन जीता। ये अलग बात है कि वो टूट गया। तो ये क्या था? ये प्री पोल कोalition था। तो दो प्रकार के कोalition बनते हैं, एक तो वोटिंग हो गई, वोटिंग के बाद जो लोग भी जीत के आए हैं उनमें पॉलिटिकल पार्टीज ने आपस में सांठगांठ करके कोalition बना लिया, तो एक तो ये कोalition हो गया। दूसरा, वोटिंग होनी बाकी है, पहले आपने कोalition बना लिया, ठीक है भाई, तो ये चीज हो गई। अच्छा, ये जो प्री पोल कोalition होता है काफी एडवांटेजेस होता है, क्योंकि प्री पोल कोalition में बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाती हैं। प्री पोल कोalition में बहुत चीजें क्लियर होती है कि भाई अगर हम जीत जाते हैं तो काम ऐसे होगा, काम ऐसे होगा, थोड़ी क्लैरिटी ज्यादा होती है। जब एक बार पोलिंग हो जाती है और एक बार स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली या लोकसभा बन जाती है, वहां पे जब कोalitions होते हैं तो बहुत एडजस्टमेंट्स होते हैं, बहुत प्रकार के कॉम्प्रोमाइजेस होते हैं, बहस होती है, निगोशिएशंस होते हैं। प्री पोल कोalition थोड़े ज्यादा स्मूथ तरीके से काम करते हैं, ऐसा देखा गया है जनरली।
अब बात करते हैं कि हमारे देश में कॉलिशन की सरकार बनी कब कब। सबसे पहले इलेक्शन हुए 1952 में, कांग्रेस का दबदबा था। 1957 कांग्रेस का दबदबा था। 1962 कांग्रेस का दबदबा, 1967 कांग्रेस का दबदबा। लेकिन 1967 से दो साल बाद 1969 में एक प्रॉब्लम हो गई। 1969 में कांग्रेस पार्टी दो भागों में टूट गई, एक कांग्रेस ओ, एक कांग्रेस आर. इसके ऊपर अलग से वीडियो बनाऊंगा, कभी आपको बताऊंगा, ठीक है। Political history, post independent history में ये चीज आपको काम आएगी। तो दो पार्टीज बन गई, एक बन गई कांग्रेस आर, एक बन गई कांग्रेस ओ, ठीक है भाई। अब जो इंदिरा गांधी जी की पार्टी थी वो थी कांग्रेस आर, उनके जो अपोजिशन में थी वो थी कांग्रेस ओ। यहां पे इंदिरा गांधी जी ने किसी तरीके से अपना कॉलिशन बना लिया बाहर के सपोर्ट के साथ, तो डीएमके और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के साथ मिलकर कॉलिशन बना के वो प्राइम मिनिस्टर बनी रही। 1971 में इलेक्शन होगा और इंदिरा गांधी जी की कांग्रेस पार्टी जीत जाएगी। लेकिन 1975 में इमरजेंसी लगा देंगी इंदिरा गांधी जी। 1977 1977 में जब इमरजेंसी हटेगी उसके बाद जो इलेक्शन होंगे वहां कांग्रेस बहुत बुरी तरह हारेगी और 1977 में कोalition सरकार बनेगी जनता पार्टी की, ठीक है। तो टेक्निकली देखा जाए तो पहली कोalition सरकार हमारे देश में कब बनी? 1969 में बनी, जब इंदिरा गांधी जी को उन्हीं की पार्टी से निकालने की बात की जाने लगी तो इंदिरा गांधी जी ने कुछ बाहर की पार्टी के साथ मिलकर कोalition बना लिया, ठीक है भाई। तो इसको आप कह सकते हो 1977 टू 1979 जनता पार्टी का कोalition ये बना जब 1979 7 में कांग्रेस हार गई, ओके। उसके बाद 1979 से 1980 के टाइम पीरियड में जनता पार्टी सेक्युलर का वो रहा है कोalition रहा है, इसमें चरण सिंह आपके प्राइम मिनिस्टर थे। 1989 से 1900 में नेशनल फ्रंट का कोalition रहा है जहां पे वीपी सिंह प्राइम मिनिस्टर थे, और ये जो ओबीसी कैटेगरी का रिजर्वेशन था वो इसी समय पर लागू किया गया था। 1990 से 1991 में जो प्राइम मिनिस्टर थे वो थे चंद्रशेखर जी। उस समय पे जनता दल, इसका भाई आप कह सकते हो कोalition था, Janata Dal, Janata party, Congress I party. और देखिए मैं आपको सारे कोalitions नहीं बता रहा हूं, उस कोalition में कौन कौन सी पार्टी थी ये नहीं बता रहा हूं। जैसे कि 1977 से लेकर 1979 में जब जनता पार्टी का कोalition बना था उस समय पे कांग्रेस ओ, भारतीय जनसंघ, भारतीय लोकदल, सोशलिस्ट पार्टी, ऐसी बहुत सी पॉलिटिकल पार्टी थी। अब सबका जान के आप क्या करोगे। जैसे 1998 से 1999 में बीजेपी का कोalition बना जिसमें अटल बिहारी वाजपेयी जी प्राइम मिनिस्टर थे, और बाद में 1999 में बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी, लेकिन वहां पे भी पूर्ण बहुमत नहीं था बीजेपी के पास, तो बीजेपी ने Janata Dal United, Trinamool Congress, Shiv Sena, BJP, BJD, Biju Janata Dal, LJP, DMK, इन सबके साथ मिलकर अलायंस बनाया। 2004 से लेकर 2009 तक जो कांग्रेस की सरकार रही है, कोalition की सरकार थी, कांग्रेस के पास पूर्ण बहुमत नहीं था। 2009 से लेकर 2014 तक जो कांग्रेस की सरकार थी, दोनों में मनमोहन सिंह प्राइम मिनिस्टर रहे थे, कांग्रेस के पास पूर्ण बहुमत नहीं था, कोalition की सरकार थी। 2014 से लेकर 2019 तक और अब तक 2019 से जो सरकार चल रही है इसके पास पूर्ण बहुमत है।
आगे बात करते हैं Merits ऑफ कोalition सिस्टम। इनको जल्दी जल्दी समझेंगे क्योंकि Merits और Demerits कहीं ना कहीं मैंने आपको बताई दिए। पहला मेरिट क्या है? पहला मेरिट ये है कि भाई जब आप कोalition की सरकार बनाते हो तो अकोमोडेशन ऑफ डाइवर्स इंटरेस्ट है, ठीक है ना भाई। इंडिया एक हाईली डाइवर्सिफाइड कंट्री है, यहाँ बहुत सारे अलग अलग कल्चर्स, लैंग्वेजेस, कास्ट, रिलीजन और एथनिक ग्रुप्स हैं। कोalition Government में सबको रिप्रेजेंटेशन मिल सकता है। अगर एक पार्टी की गवर्नमेंट आएगी तो किसी एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी को फॉलो करती होगी, जिसके चलते जो अलग अलग सेक्शंस के लोग हैं उनको शायद उस लेवल का रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल पाए जिस लेवल का एक कोalition Government मिलता है। तो कोalition Government में अलग अलग जो सेक्शंस के लोग हैं, अलग अलग पॉलिटिकल आइडियोलॉजी के लोग हैं, उनको मिलकर काम करना पड़ता है। तो diverse cultures, diverse thought process को लोगों को एक जगह पे अकोमोडेट किया जाता है। तो आप कह सकते हो कि कोalition Government बहुत रिप्रेजेंटेटिव होती है और कहीं ना कहीं वो और अच्छे तरीके से रिफ्लेक्ट करती है popular opinion of the electorate को, क्योंकि कहीं ना कहीं इसी जनता ने चुन के अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर्स को एमपी बनाया है और वही सब मिलकर यहाँ पे क्या कर रहे हैं भाई, कोalition बना रहे हैं, ठीक है भाई। तो एक broader spectrum of public opinion एक कोalition Government में निकल के आता है, सिंगल पार्टी गवर्नमेंट में वो चीज निकल के नहीं आती है। कोalition Government में अलग अलग पार्टीज हैं, बताया आपको, उनकी अपनी आइडियोलॉजी है, अपने एजेंडा है। कोalition पार्टनर्स को कॉन्करेंस करना पड़ेगा, अपनी आइडियोलॉजीज, अपने एजेंडा को कुछ हद तक डाइल्यूट करके एक दूसरे के साथ मिलजुल के चलना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं नेशनल कोहेसिवनेस और सोशल कंसोलिडेशन भी बढ़ेगा, कंसेंसस बेस्ड पॉलिटिक्स आगे जाएगी जो कि एक अच्छी बात है, कंसेंसुअल डिसीजन मेकिंग होगी जो कि एक अच्छी बात है। और ये जो कंसेंसुअल बेस्ड डिसीजन मेकिंग है ना कोalition Government की, इससे क्या चीज स्ट्रांग हो रही है? इससे स्ट्रांग हो रहा है the federal fabric of the Indian political system. Indian political system का जो फेडरल फैब्रिक है, फेडरल मतलब कि भाई जो स्टेट गवर्नमेंट है उनकी कही हुई बातों पे भी ध्यान दिया जा रहा है, उनकी कही हुई बातों को भी कंसीडरेशन में लाया जा रहा है। एक सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ नहीं कर रही है। एक सिंगल पार्टी गवर्नमेंट में क्या होगा, वो सिंगल पार्टी गवर्नमेंट हो सकता है कि सिंगल एजेंडा के साथ सोचे, कभी भी स्टेट्स के बारे में उस हद तक ना सोचे जिस हद तक कोalition Government में सोचा जाएगा, ठीक है ना भाई। तो कोalition Government ज्यादा सेंसिटिव होती है, रीजनल डिमांड्स की तरफ ज्यादा रिस्पॉन्सिव होती है, और सिंगल पार्टी गवर्नमेंट उतना नहीं सुनेगी देश के लोगों की बात जितना कोalition Government सुनेगी, ये बात बोली जा रही है। और कहीं ना कहीं टेरेनी ऑफ द गवर्नमेंट कम होगा, डेस्पोटिक रूल देखने को कम होगा। इंदिरा गांधी जी के समय तक ऑलरेडी डिस्पोटिक रूल इंडिया एक बार देख चुका था, तो कहीं ना कहीं एक आदमी के हाथ में हद से ज्यादा ताकत हो, एक पॉलिटिकल पार्टी के हाथ में हद से ज्यादा ताकत हो, तो वो कितना डेंजरस हो सकता है, ये पूरा देश देख चुका था। तो पूरे देश को ये आइडिया लग गया था कि अगर कंसेंसस बेस्ड डिसीजन मेकिंग होगी, जो कि कोalition में नॉर्मली होती है, तो ऐसे केसेस में एक इंसान कभी भी डोमिनेंट या हद से ज्यादा ताकतवर नहीं हो पाएगा। और जब एक इंसान कभी भी डोमिनेंट या हद से ज्यादा ताकतवर नहीं हो पाएगा तो कहीं ना कहीं भाई चीजें प्रॉपर तरीके से चलेंगी, बैलेंस के साथ चलेंगी, और कहीं ना कहीं लोग ये चाहते थे। लेकिन Merits के साथ साथ भाई सिस्टम के Demerits भी बहुत हैं।
बहुत से डिसएडवांटेजेस हैं। पहला डिसएडवांटेजेस अनस्टेबल और प्रोन टू स्टेबिलिटी। भाई कब सरकार गिर जाएगी पता नहीं। अगर किसी एक पर्टिकुलर इशू को लेके जो कॉलिशन के अलग अलग मेंबर्स हैं उनके बीच में मतभेद आ गया तो क्या होगा, कोलैप्स हो गया गवर्नमेंट का। तो एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी जिसके पास ठीक ठाक अमाउंट ऑफ एमपीज हैं, जिसके सपोर्ट खींच लेने से कॉलिशन सरकार की मेजॉरिटी हट सकती है, तो वो सपोर्ट खींच ले, सरकार गिर जाएगी, सरकार कोलैप्स हो जाएगी। ठीक है भाई, तो ये एक बड़ी प्रॉब्लमेटिक चीज है। तो भाई जब सरकार के अंदर स्टेबिलिटी नहीं तो काहे का गवर्नेंस, काहे का एडमिनिस्ट्रेशन है, फिर तो सब वैसे ही फ्रॉड से चल रही है। और कहीं ना कहीं ये देश में देखने को मिला है। चाइना आज की डेट में इतना स्ट्रांग है भैया, वन पार्टी गवर्नमेंट है वहां पे, जो बोल देती है इंप्लीमेंट हो जाता है। यहाँ पे तो हमारे पॉलिटिशियंस आपस में लड़ते ही रहते थे कॉलिशन सरकार में कि ये करें क्या, ये करें क्या, हमेशा लड़ते रहते थे। फिर भैया prime minister form of government में प्राइम मिनिस्टर एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन होता है, ठीक है। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में प्राइम मिनिस्टर डिसीजन लेगा, ही इज द फलक्रम, ठीक है ना भाई। अब प्रॉब्लम यह है कि कॉलिशन में प्राइम मिनिस्टर की ताकत हो जाती है कम। अगर प्राइम मिनिस्टर को किसी इंपॉर्टेंट बात के ऊपर इशू डिसीजन लेना है तो भैया प्राइम मिनिस्टर को भैया कॉलिशन पार्टनर्स के साथ डिस्कस करना पड़ेगा। अभी प्राइम मिनिस्टर जैसे पर्सन को कॉलिशन पार्टनर्स के साथ डिस्कस करना पड़ जाए तो प्राइम मिनिस्टर डिसीजन ही नहीं ले पा रहा है, मतलब उसके पास इफेक्टिव डिसीजन मेकिंग पार्ट वो पावर ही नहीं है। तो ऐसे केसेस में जिन कॉलिशन पार्टनर्स के साथ वो डिस्कस कर रहा है वो हो जाएंगे super prime minister, ultra prime minister. मतलब प्राइम मिनिस्टर जो ओरिजिनल है उसके पास कुछ ताकत नहीं बच रही है, वो कॉलिशन पार्टनर्स के साथ बात करके स्टेप्स ले रहा है, तो मतलब वो जो कॉलिशन पार्टनर्स है वो हो गए super prime minister, ultra prime minister. अपने प्राइम मिनिस्टर की तो वैसे ही कोई औकात नहीं रही कॉलिशन में। फिर भाई स्टीयरिंग कमेटी और the coordination committee of the coalition partners act as the super cabinet. जो सुपर कैबिनेट बनता है, आप समझिए, जो कॉलिशन बना उस कॉलिशन में कुछ इंपॉर्टेंट लीडर्स होंगे, जो भी पॉलिटिकल पार्टीज होंगी उस कॉलिशन में, उस कॉलिशन के जो उन पॉलिटिकल पार्टीज के जो हेड होंगे ना, वो उस कॉलिशन में एक मेजर रोल प्ले करेंगे। तो मान लीजिए एक ऐसा कॉलिशन बनाया जहां पे बीजेपी, कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस और बहुत सारे ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, सबने जैसे तैसे मिलकर गठबंधन की सरकार बना ली मान लीजिए। अब उसके सारे जो लीडर्स हैं ना, वो अपनी अपनी पॉलिटिक्स करेंगे, मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, मुझे वो चाहिए। अभी वो चाहिए वो चाहिए के चक्कर में कोई भी एक सेंट्रलाइज्ड डिसीजन मेकिंग नहीं हो पाएगी। और होता यह है कि ये सारे जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो एक गठबंधन में आती हैं, इनकी एक स्टीयरिंग कमेटी बनती है। ये स्टीयरिंग कमेटी बात बात में डिसीजन मेकिंग इश्यूज में इंटरफेयर करती है। तो एक्चुअल जो कैबिनेट होता है ना, जो council of ministers headed by prime minister के अंदर एक छोटी बॉडी होती है कैबिनेट, मोस्ट इंपॉर्टेंट मिनिस्टर्स की, उसके काम करने में ये स्टीयरिंग कमेटी और coordination committee of the coalition partners ये बहुत इंटरफेरेंस करेगी। इसीलिए कॉलिशन पार्टनर्स की जो मेन रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं ना, जो कि इस कोऑर्डिनेशन कमेटी या स्टीयरिंग कमेटी में बैठे होते हैं कोalition पार्टनर्स की, उनको सुपर कैबिनेट बोला जाता है। क्योंकि फिर ये कैबिनेट को प्रॉपर तरीके से काम करने ही नहीं देंगे, गवर्नमेंटल मशीनरी को अपने हिसाब से चलाने की कोशिश करेंगे, जो कि देश के लिए सही नहीं है।
और भाई कोalition Government में जो छोटे छोटे कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं जो कि उतने इंपॉर्टेंट नहीं बट फिर भी मेजर रोल प्ले करते हैं, अगर बिल्कुल ही तगड़ी गठबंधन की सरकार बनी है तो 20-25 एमपी वाली पॉलिटिकल पार्टीज भी हीरो बनने लगेंगी। ये 20-25 एमपी वाली पॉलिटिकल पार्टीज अपने लिए कंसेशन मांगने लगेगी, ये किंग मेकर बनने लगेंगी, जबकि एक्चुअली में इनकी मेजोरिटी इतनी है, है नहीं पार्लियामेंट में, लेकिन तब भी ये अपने आप को जरूरत से ज्यादा दिखाने की कोशिश करेंगी, उतना मांगेंगी जितना उनके स्ट्रेंथ के हिसाब से कमेंसरेट नहीं बैठता लोकसभा में, ठीक है, या फिर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में, जहां पे भी आप इसको देखना चाहो। तो छोटी छोटी पार्टीज जिन्होंने इतनी सीट भी नहीं जीती वो किंग मेकर यहां पे बनने की कोशिश करेंगे, which is not at all good for the political stability of this country. फिर भाई जो अलग अलग रीजनल पार्टीज के पॉलिटिकल लीडर्स हैं जिन्होंने कहीं ना कहीं कोalition बनाने में अपना रोल प्ले किया है, वो भाई रीजनल फैक्टर्स को ले आएंगे प्ले में, ठीक है भाई, और ये regional factors national decision making को अफेक्ट करेंगे। तमिलनाडु, श्रीलंका के जो तमिल वाला इशू था उसमें हमने ये चीज देखी है, और वेस्ट बंगाल में जो बांग्लादेश के साथ रिलेशन है और तीस्ता वाटर वाले इशू में ये चीज कहीं ना कहीं देखी गई। जो रीजनल पार्टीज हैं वो अपने रीजनल इंटरेस्ट लेके आने लगती हैं और फिर नेशनल डिसीजन मेकिंग नहीं हो पाती है। ये रीजनल पार्टी सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर डालती है कि सेंट्रल गवर्नमेंट उनके हिसाब से काम करे, और फिर सेंट्रल गवर्नमेंट पूरे देश के हिसाब से डिसीजन नहीं ले पाते हैं, वो किसी स्पेसिफिक पॉलिसी के हिसाब से, स्पेसिफिक कंसर्न्स के हिसाब से डिसीजन लेते हैं, जो कंसर्न बहुत ज्यादा रीजनल होता है और जरूरी नहीं हो कि हर रीजनल कंसर्न नेशनल इंटरेस्ट में हो। कभी-कभी रीजनल कंसर्न्स और नेशनल कंसर्न्स कॉन्फ्लिक्ट में आने लगते हैं, तो जब ऐसा कॉन्फ्लिक्ट आता है ना, नेशनल कंसर्न का ऊपर होना जरूरी है, लेकिन कोalition पॉलिटिक्स में रीजनल कंसर्न ऊपर आ जाएगा, नेशनल कंसर्न इग्नोर हो जाएगा। फिर भाई हमने कहीं ना कहीं ये देखा गया है कि पॉलिटिक्स, कोalition पॉलिटिक्स में मिनिस्ट्रीज को फ्री के भाव बांटा जाता है। अटल बिहारी वाजपेयी जी की जब मिनिस्ट्री बनी थी 1990 में 70 से ज्यादा मिनिस्टर्स थे, तो उसको बोला गया जम्मू मिनिस्ट्री। इतने भाई कोalition पार्टनर्स थे अटल बिहारी वाजपेयी जी की गवर्नमेंट में। भारतीय जनता पार्टी तो थी, जनता दल यूनाइटेड थी, तृणमूल कांग्रेस थी, शिवसेना थी, बीजू जनता दल, द्रविड़ मुनेत्र कज़गम, PMK, INLD, National Conference, Akali Dal, RLD, AGP, नाना, आसाम गण परिषद, पता नहीं क्या क्या था। तो भैया जम्मू मिनिस्ट्री बन गई, मिनिस्टर ही मिनिस्टर भरे हुए थे। तो अभी एक लिमिट से ज्यादा अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होंगे तो उनके बीच में इंटर कोऑर्डिनेशन नहीं हो जाएगा। वो पावर के लिए जब ज्यादा आप मिनिस्टर्स बना रहे हो तो आप गवर्नेंस के लिए मिनिस्टर नहीं बना रहे हो, आप बस खुश करने के लिए, ठीक है ना, उनको अपीस करने के लिए, उनके पास पावर बांटने के लिए, उनको पर्क्स एंड प्रिविलेजेस देने के लिए मिनिस्ट्रीज बना रहे हो, जिससे पैसा तो खत्म होता ही होता है, गवर्नेंस में कोई फायदा नहीं मिलते। ठीक है, ये भी बात हो गया। उसके बाद जब भी कोalition की सरकार बनती, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना नहीं चाहता। कोalition की सरकार में सब लोग किंग मेकर बनना चाहेंगे, सब लोग अपनी चलाना चाहेंगे, लेकिन जब पॉलिटिक्स की बारी होगी वो साइड हो जाएंगे। वो ना कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे और ना इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे। तो मान लीजिए सेंटर में कोई पॉलिटिकल पार्टी जिसके पास बड़ा चंक है, छोटी छोटी पॉलिटिकल पार्टी उसको सपोर्ट दे रही है। अब ये छोटी छोटी पॉलिटिकल पार्टीज चाहेंगी कि सेंट्रल पार्टी उनके हिसाब से काम करे, लेकिन जब भी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने की बात आएगी, जनता को आंसरेबल होने की बात होगी, ये पॉलिटिकल पार्टी अपना पल्ला पीछे झाड़ लेंगे। ये ना पूरी पॉलिटिकल पार्टी कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा और ना ही इन छोटी पॉलिटिकल पार्टीज के जो कि सेंट्रल पॉलिटिकल पार्टी को प्रेशराइज कर रहे थे उनके नेता इस बात की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे। और this is a big problem with coalition governments. Coalition governments में कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने को तैयार नहीं, और ये जो बड़ी पॉलिटिकल पार्टी वो खुद ही बोलेगी कि मैं कोई डिसीजन इसलिए नहीं ले पा रही हूं क्योंकि ये छोटी पॉलिटिकल पार्टी सपोर्ट नहीं कर रही, तो ब्लेम गेम चालू हो जाएगा जिसमें नेशनल इंटरेस्ट बिल्कुल साइडलाइन हो जाएगा। तो ये था दोस्तों चैप्टर नंबर 75, ओके, कोalition गवर्नमेंट के बारे में। इससे अगली वीडियो में चैप्टर नंबर 76 डिस्कस करेंगे anti defection law. Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर किए बिना मत जाना और कमेंट भी कर दीजिएगा एंगेजमेंट बढ़ाने के लिए।